स्टार्ट करते हैं एक्सर्साइज 1.4 का क्योशन नंबर फस्ट तो देखते हैं क्योशन नंबर फस्ट में क्या है विदाउट एक्चली परफॉर्मिंग दा लोंग डिविजन की लोंग डिविजन के विना स्टेट वेदर दा फोलोईंग रैशनल लंबर्स विल है टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपैंशन क्या बताना हमें टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपैंशन है या नोन टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपैंशन है यह चीज हमने बतानी है तो सबसे पहले तो हमें एक रूल पता होना चाहिए कि जो भी rational number हमारे पास given है उसमें denominator के factors बनाएंगे यदि उसके factors 2 की power m into 5 raised to power n की form में आ जाए मतलब जो denominator है उसके factor 2 और 5 की form में आ जाए तो इसका मतलब तो terminating decimal है otherwise not terminating repeating decimal expansion होगा तो सबसे पहले जरूरी बात क्या है कि हम denominator के factors करेंगे 1 by 1 अब उस 3,1,2,5 है इसके हम factor करेंगे इसके हम क्या करेंगे factor करेंगे 3,1,2,5 लास्ट वे 5 और 5 से समझाएगा 5 शिख जा 30 5 तू जा 10,5,5 जा 25 फिर 5 बंजा 5,5 जा 10,5,5 जा 25 फिर 5 तू जा 10,5,5 जा 25 फिर 5,5 जा 25 और कितना हो जाएगा 5 फंजा 5 तो 1,2,3,4 और ये 5 तो इसको ली सकते हम 13 अपोन 5 राइज तू पावर 5 इसको क्या लिख सकते हैं कि क्या जाए 13 अपोन में 5 राइज तू पावर 5 तो क्या बता आचा terminating के लिए कि अगर factors 2 और 5 की form में आज जाए तो कैसा decimal expansion होगा terminating decimal expansion अगर 2 आज जाए अकेला तो भी terminating है क्योंकि अगर एक नंबर है तो दूसरे से numerator और denominator से multiply करके हम निकाल सकते हैं मीन अगर denominator के factor 2 और 5 की form में आज जाए तो कैसा डेसिमल expansion होगा terminating decimal expansion तो हम क्या रिख देंगे terminating क्या दिख देंगे terminating कैसा decimal expansion है तर्मिनेटिंग डेसिमल expansion अब है 17 अपोर में 8 8 के factor करूं तो कितना अगर टू फोर जा एट टू टू जा फोर को टू बन जा टू तो इसको हम लिख दे 17 अपोर में 2 रेस टू पावर 3 तो यह पी कैसा होगा terminating decimal expansion कैसा expansion होगा terminating decimal expansion तो हम इसको लिख देते हैं terminating कैसा decimal expansion है terminating कैसा decimal expansion है terminating अब 455 है तो 455 के हम factor करेंगे 5 से कर देते हैं 5 9 जा 45 5 अंजा 5 फिर 7 से करेंगे 7 और 7 3 जा 21 यह कितना अगर 13 बन जा 30 तो इसको लिख सकते हैं 64 अपोन 5 इंटू 7 इंटू 30 तो क्या denominator के factor 2 और 5 पी फोर में है नहीं तो यह क्या होगा non-terminating repeating decimal expansion तो हम इसको लिख सकते हैं non-terminating क्या लिख देंगे non-terminating repeating decimal expansion repeating decimal expansion non-terminating repeating decimal expansion अब फोर्थ पार्ट पे आते हैं denominator कितना है 1600 इसके factor करो 1600 जब 1600 के हम factor करेंगे तो 28 जा 16 00 तो यह कितना जाएगा 400 फिर कितना जाएगा 200 फिर कितना जाएगा 100 फिर कितना जाएगा 50 फिर इससे कितना जाएगा 25 फिर 55 जा 25 और 5 बंजा 5 तो हम इसको लिख सकते हैं इसको हम क्या लिख सकते हैं 15 अपोन 2 की पावर कितना लिख दे 1 2 3 4 5 6 इसको लिख दे 2 raise to power 6 into 5 raise to power 2 तो denominator की factor 2 और 5 की फों में तो इसका मतलब कैसा expansion होगा terminating decimal expansion तो हम क्या लिख सकते हैं इसको terminating decimal expansion होगाई next में 29 अपोन में 343 तो कितना हो जाएगा 343 के हम factor निकालेगे 7 से करते हैं 7 फोर्जा 28 और 7 नाइन जा 63 और इसको हम क्या कर देंगे तो इसको हम क्या कर देंगे है कि 29 अपोन में 7 raise to power 3 तो क्या denominator 2 और 5 की फों में नहीं है तो यह क्या जाएगा non-terminating decimal expansion तो इसमें यह क्या जाएगा non-terminating क्या जाएगा non-terminating decimal expansion और 6 पार्ट पे आजाओ इसमें factors कहले दे रखे 23 अपोन 2 raise to power 3 into 5 raise to power 2 तो इसमे 2 और 5 की फों में है क्या denominator में की फेक्टर है 2 और 5 की फों में है तो इसा होगा terminating decimal expansion कैसा होजाएगा terminating कैसा होजाएगा terminating expansion कैसा होजाएगा terminating decimal expansion next as 7th part 129 upon 2 raise to power 5 into 5 raise to power 5 into 7 raise to power 5 तो क्या denominator में सिर्फ 2 और 5 ही है नहीं इसके लावा 7 और है तो इसका होजाएगा non-terminating decimal expansion तो यह क्या होजाएगा non-terminating क्या होजाएगा non-terminating decimal expansion होजाएगा next as 6 upon 15 इसके फेक्टर करते हैं तो कितना होजाएगा अपने पास 6 upon 3 raise to power 3 into 5 35 15 होजाएगा तो क्या denominator 2 और 5 की फों में है नहीं तो क्या जाएगा non-terminating क्या जाएगा non-terminating decimal expansion होगा कैसा decimal expansion होगा non-terminating decimal expansion इसके फेक्टर करेंगे और ये 5 5 जा 25 तो 2 इसको लिख दया 2 into 5 raise to power 2 क्या जाएगा 2 into 5 raise to power 2 तो यह कैसा decimal expansion है अब यह कैसा decimal expansion है इसके denominator के factor किसमें है 2 और 5 की फों में है तो कैसा होगा terminating decimal expansion क्या होजाएगा terminating terminating decimal expansion terminating decimal expansion तो जो हमारा first question है उसमें आमने बिना divide किये यह बताया है कि कोन सा decimal expansion terminating है कोन सा non-terminating repeating decimal expansion है तो अगर denominator factors 2 और 5 की फों में आजे 2 raise to power m into 5 raise to power m तो तो कहदेंगे terminating है अगर इनके इलावा आता है तो कहदेंगे non-terminating decimal expansion है इसके साथ अपना question number first आता है आता है आता है आता है